नमस्का स्वागत आप सभी का न्यूस ब्राडकास 24 मी के बिना असंभव है उन्होंने कहा कि प्रिंटिंग का लगभग 30,000 साल पुराना इतिहास है जब भी हम कोई अक्षर या चिन चापते हैं तो प्रिंटिंग हो जाती है आपने उस नमे की प्रिंटिंग वास्था को अच्छे से समाला लिक्सित किया सायता की ओप्रिंटर्ज में लोग लगे थे उनकी शिक्षा, उनका सिक्षन और उनकी रिफ्रेशर कोर्स लगाता और लगाते रहे क्योंके कोई भी जो उधा होती है उस उधा को लगाता जब टक संभाला न जाय, उसको ट्रेंड न किया जाय और सावहिक प्रेजन जब तक न क heir जाय कब तक उसकी सफल्ता संधे जनद होती है आप इस उधा को उससे में लेकर कचले जब प्रिंटिंग का कोई और सुवरोट था यानि उसमें प्रिंटिंग का विकल बहुत कम होता था बाद में तो कई प्रकार की विजाए वो खड़ी हो गई खास करके अगर मैं नूस मीडिया की बात करू तो print media एक मात्र media था जिसके पर लोग को जो बहुता तो आज भी है उसने भी था, लेकिन यही एक मात्र साधन होता था, लेकिन जब से टेलवीजन चला है तब से प्रेंट मेडिया के साथ साथ इलेक्टोलिक मेडिया उसने भी बना स्थान लिया लेकिन आज भी एक प्रेंट मेडिया से है जो हमारे प्रेंट मेडिया को ही इसको करना चाहिए उसी के उपर उस्ता भोसा है उस समय इतना चार मूता था मैं अगर आपको अपनी विद्धार फीजी उनके घृतना सुडाता हूँ मैं किसान परिवार से समझ रखता हूँ पिजाज एक खेटी करते थे गाओं में हम लोग कॉलेज में पहने के लिए आगए रोग तक भी पढ़ाही करता था वहीं इस मामले में सी मरोहरलाल की माने तो आज अपनी भावनाय व्यक्त करने के लिए संकेत भाश्वा मोग इशारे बॉडी लैंग्विज आधी होने के बाव जो भी प्रिंटिंग का महत्व कम नहीं हुआ है उन्होंने कहा कि All India Federation of Master प्रिंटर्स की स्थापना सतर साल पहले होई थी और तब से लेकर अब तक प्रिंटिंग के स्वरूप में काफी बदलाव आया है एक लेखक अपनी लेखनी के माध्यम से लोगों तक अपनी विचार पहुंचाता है अब लेखनी का अब तक लिबा से तना ही देश दुनिया से जूरत अबाब डेट जाने के लिए हमारे चैनल को आजी सब्सक्राइब कर लेए इस वीडियो को लाइकन शेयर करना मिल्कुल वीरा भूले स्थान डिजिटल ने ले लिया है परन्तु डिजिटल युग में भी इस विद्या को साथ लेकर चलना जरूरी है